हेलो वीवर्स तो मेरे चाइनल टेरेस गार्डनिंग एक्सपेरिमेंट्स में आप सभी का स्वागत है और आज का टॉपिक है कि हम इन नारियल को सीट से मतलब इस नारियल से एक पौधा कैसे बनाए इसे कैसे ग्रोव करें इसे कैसे अंकुरित करें तो मैंने ऐसे बहुत सार नारियल लगभग मैंने आठ नारियल लाए हैं एक्सपेरिमेंट करने के लिए और मैं इनको आप घर में कैसे ग्रोव कर सकते हैं उसके बारे में बताऊंगा हाला कि मैंने इसके पहले पिछले साल समर टाइम पे ही कुछ नारियल खरीत के लाए थे और यह पाने वाले नार नारियल घर में ग्रो करना चाहते हो या अंकुरित करना चाहते हो बोनसाई की तरह तो भी आपको पाने वाले नारियल ही लाने होंगे और अच्छे वेट हो पानी का और लगभग मुझे एक नारियल ये 25 रुपे का पड़ा है पिछले साल यही साइज का नारियल मुझे 20 तो मेंने उसके चार से पांच और डाय स्क्सीbles स्यूपई रोफा थे चार कि रच तो मेरे अपने उस यहें पनतरी कॉला पहला चार के फ़ीस्फर में दे संगा जाएं थे मैंने खकेच तरह किस तरह से आपको इसको आपको इसको करना है इसको डोफी समर है तो सबसे पहले प्रोसेस में मैं बताऊंगा कि इस तरह के गमले में आप इसको स्प्रॉट कैसे कर सकते हैं आप देख सकते हैं आप ज्यादा मिट्टी है नहीं निकाल दी हैं और इस तरह के गमले में आपको एक इस तरह का नारेल लीजिए और इस तरह के नारेल के आस पास बहुत सारी मिट्टी डालिए तो अभी मैं इस पॉर्ट में थोड़ी से मिट्टी डाल दूँगा उसके बाद इसको उस पे उपर रख दूँगा तो अब मिट्टी डालने के बाद ये जो उपर का पोर्शन है आप देख सकते है ये उपर का पोर्शन इससे इस तरह की से रखिये नीचे तक और इसके आस पास जितनी ग्याप है आप उसमें मिट्टी डालिए तो मिट्टी डालके हो गई हैं इसे आप ऐसी जगा रखिये टेरेस पे या आपके पास जहां भी जगा हो जहां सबसे ज़्यादा धूप आती हो और सबसे ज़्यादा यह गरम हो जाए धूप के समय अभी तो बारिश का मोसम है तो पाने इस पे गिरे भी तो भी कोई ज़्यादा मसला है नहीं आप बस इसे धूप वाली जगा रखिये अब क्या प्रोसेस होगी इसमें इंटर्नली धूप वाली जगा रखने से यह जो मेने इसका जो बुरादा है उपर का यह निकाला नहीं है मेरे यह आज इट इस डाला है तो यह काफी सारा मॉइस्चर कंटेंस टोर करके रखेगा और जो पाने हम मतलब बारिश के वज़े से रहेगा उसके वज़े से यह मेंटेन रहेगा इसका मॉइस्चर और धूप की वज़े से आसपास का एरिया ज्यादा गरम होगा और उस वज़े से इसकी स्प्रोटिंग जल्दी हो जाएगी तो इसको आपको अब दो से तीन मैंने देखना नहीं है कि क्या होगा मतलब के स्प्रोट हुआ या नहीं हुआ आपको ऐसे लगा के भूल जाना है कि मैंने कुछ लगाया था गमले में और आपको दिखेगा कि यहां की मिट्टी धीरे धीरे ऊपर ढखिलके वो जो स्प्रो पूल तरीका है और मैंने काफियों को सज्जिस किया है और उनका भी ऐसा ही रिजल्ट आया है अब यह जो बाकी जितने भी नारेल बचे हैं साथ यह इस में जो कोलर का टब होता है इसमें लगाऊंगा और इसमें लगाने से पहले में थोड़ी ज्यादा मुश्चर इस पर में इसके लिए मेरे पास कुछ जूट की बोरिया है वो इसके नीचे डाल दूँगा तो मेरे जूट की बोरिया डालके यहां पे हो गई है इसके उपर में थोड़ी से मिट्टी उढ़ेल दूँगा तो अब यहां पे मिट्टी एक लियर डाल दी है और उसके उपर में यह जो नारियल लाए है मैंने वो इसके उपर रख दूँगा कि इस तरह से यह नारियल मैंने रखे हैं उस डिस्टंस में तो इस तरह के से मैंने यहां पे कुछ नारियल रखे हैं और इसके उपर में डालूंगा मिट्टी बहुत सारे मिट्टी मिट्टी से पहले मेरे पास कुछ राइसस था वो भी इसके आसपास में डाल दूँगा जिससे एयर रेशन प्रॉपरली बनी रहे हैं इसके हो जाने के बाद इसमें अब मिट्टी डालूंगा उपर इसके आपको पूरी मिट्टी से अब कवर कर दूँगा और यह फिर से एक अपडेट आज की देट हैं 12-08-2022 और यह जो नारियल है यह स्प्रॉट हो चुके हैं काफी सारे यह भी हो चुका है अंदर से आप देखेंगे तो इसका तो अच्छा खासा रूटा आ चुका है मैंने इसको अभी तक ओपन नहीं किया पर मुझे पता है रूटी आया है तो अंदर देखना ही क्या है यह भी एक और यह भी एक तो कुल मुलाकर अभी तक स्प्रॉट हुए है एक दो तीन चार और पाच और यहां पर तीन मेने धक कर रखे हैं जो अभी तक स्प्रॉट नहीं हुए है बट जो स्प्रॉट हुए है वह यह पांच है और यह भी कुछ समय बाद कुछ टाइमेंटल के बाद ज़रूर स्प्रॉट होंगे मैंने उंदर का जो नोड है वो तो वह थोड़ा सा ज्यादा गिला है और मुझे लगता है कि वह जल्द से जल्द स्प्रॉट होई जाएगा तो होपसो में इन वह चीज़े स्प्रॉट हो इनको मैं अभी कुछ वक्त के लिए इसी तरीके से इस मिट्टी में डालूंगा या जो मेरे कैरी जे मेरे घर के बाह लगा दूंगा ताकि जल्द से जल्द और बड़े हो या मैं ऐसा भी कर सकता हूं कि कुछ पॉट लेकर आओ उसमें मिट्टी डाल की इनको वैसे लगा सकता हूं वहाँ पर तो देखता हूं कहा कहा क्या क्या कर सकता हूं क्योंकि क्वांटिटी बहुत ज्यादा है और मेरे सोचूंगा कहा लगाने हैं इतने सारे तो आपको मेरी यह टेकनिक पसंद आई हो आप मेरे वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बाकी लोगों को भी यह मेथड बताएं इसमें आपको सिर्फ रखना है और भूल जाना है जैसे मैं भूल गया और इससे आपको ज्यादा मेहनत नहीं करने पड़ी कि हाँ टाइम ज्यादा लग सकता है आप जो भी स्टेप्स बाकी यूट्यूब चैनल से देखते होंगे बट आप देख सकती कि मेरा जो रेश्यो अभी का है मैंने आठ नारियर लाए थे और उसमें से पाच ग्रोह है और मैं जो नारियर में लाए थे वो कन्फर्म स्प्राट हो जुके हैं तो फाइव रेस्ट्टू त्री का रेश्यो है कि सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग मैं वीडियो